पहले आप सुबह सुबह इन दो चीजों को निगल लीजे ये दो चीजें आपके जीवन में चमतकार कर सकती हैं ये बढ़िया सफाई करती है और साथ ही कोशिकाओं की सूजन को मिटा देती है अगर आप इसे पलट दें तो आप देखेंगी आपका दिन आराम से 20 घंटे तक चलता रहेगा बड़े आराम से बहुत खुशी हो रही है सुबह का नाश्टा आपके साथ करते हुए जो कि बड़ा दिल्चस्ट लग रहा है क्या आप अपने दिन के शुरुवात ऐसे ही करते हैं जब हम खाना खाते हैं तो वो सबसे जरूरी बात जो हमको समझ लेनी चाहिए भोजन ही वो चीज है जो एक लेवल पर हमारे शरीर को बनाता है दूसरे लवल पर ये दिन भर चलने के लिए हमारे इंधन का मुख्य हिस्सा है जब मैं कहता हूँ इंधन का मुख्य हिस्सा मतलब और पहलू भी है यानि पानी, हवा, सूरज की रोशनी तो भोजन करने का पूरा पहलू ही संतुलित करना है यानि आपके जीवन में ज़्यादा क्या है अगर आप एक खास तरह का खाना खाते हैं तो आपकी सत्तर प्रतिशतूर जा उस भोजन से आती है जो आप खाते हैं जिसका मतलब है पक्का आप दिन में छे से आट गंटा सोएंगी इसका मतलब है शरीर की मरमत का समय आपके जीवन का एक्तिहाई है आपके जीवन का एक्तिहाई हिस्सा यूँ ही चला गया बिना आपको यह पता चले क्यों हुआ क्या तो अगर आप अपने खाने का पैटर्न बदल दें और इसके और भी पहलू है इसमें योग का पहलू भी है लेकिन अगर आप बदलाव करें अगर आप इस तरह खाएं तो आप देखेंगी कि जितना खाना आपको चाहिए होता है वो काफी कम हो जाएगा आपको अपने आपको केवल इतने पर ही रोग के नहीं रखना पड़ेगा लेकिन इसके बाद भी अगर आपने कुछ खाया तो भोजन की मातरा कम हो जाएगी और सूरज की रोश्नी, हवा, पानी से उर्जा प्राप्त करने की आपकी योग्यता बढ़ जाएगी अभी जैसा मैंने कहा जादातर लोगों के लिए उनकी उर्जा का 70% भोजन से आता है अगर आप इसे पलट दें यानि कि 30-40% खाने से आए और बाकी उन 30 स्रोतों से तो आप देखेंगी कि आपका दिन आराम से 20 घंटे तक चलता रहेगा बड़े आराम से और आप जादा जीएंगी इसका मतलब ये है क्योंकि हर कोई जादा सालों तक जीने की सोच रहा है पर क्या ये जरूरी नहीं है कि आप जादा घंटे जीएं हर रोज लेकिन बस इतना ही या फिर आपके सुभे के नाश्टे में और भी कुछ होता है वैसे आमतोर पर एक अनार का फल भी होता है और अगर शारेरिक रूप से मैं बहुत जादा एक्टिव रहने वाला हूँ मालीजे मैं गॉल्फ का एक राउन खेलने वाला हूँ क्योंकि मैं 18 हूल पैदल चलता हूँ वैसे चीज़े नहीं करता तो तब शायद मैं कुछ कार्बो हाइड्रेट जोड़ दूँ ये एक इडली या एक रोटी या वैसा कुछ हो सकता है मतलब या तो गे हूँ चावल या बाजरा इनमें से कोई एक चीज हम जोड़ देते हैं ताकि शारिर्य गतिविधि के लिए हमें ज़रूरी कार्बो हाइड्रेट मिल जाए लेकिन अगर मैं केवल मान से गतिविधी करने वाला हूँ और शारिर्य रूप से जादा घूमणendum फिरणे वाला नहीं हूँ बैठने वाला हूँ तो यहां मैं यह परूसी काई दिल्चस्प चीज़े देख सकती हूँ अगर आप मुझे इसकी इंपोर्टन्स बताए और यह बहुत इंट्रेस्टिंग से दिखने वाली पीली और हरी गोलिया यह क्या है? एक है ताजी पिसी हुई नीम की गोली नीम की पत्तियों की गोली, दूसरी है हल्दी की गोली हल्दी हम यहीं आसपास बड़ी उपजाओ जमीन में उगाते हैं जो पूरी तरह से जावे क्या और्गानिक है और नीम जाहिर है पेड़ों से आती है यह दोनों चीज़ें आपके जीवन में चमतकार कर सकती हैं सुबह पहले आप इन दो चीज़ों को निगल जाएए फिर आप 10 से 15 मिनट तक इंतिजार कीजे ताकि यह फैल जाएं क्योंकि यह दोनों आपके पेट की परतों के सूजन के लेवल को कम कर देंगी और वहां मौझूद बेफालतू के जीवानों को भी मार देती हैं जो वहां हो सकते हैं मान लिजे वहां कोई परभक्षी है तो उससे भी निपट लिया जाता है और साथ ही यह आप में एक एक निखार लेकर आता है आप मुझसे मत पूछेगा कि मुझमे निकार क्यों नहीं है अब धी यहां पर इननोंने पानी कमरे के ताप पानवाला रखा है लेकिन घर पर जब आप इसको लीजेगा आप गुंगुना पानी लीजेगा गरम पानी नहीं हलका सा गरम बस दोनों की एक-एक है ना आप चारों के चारों ले सकती है मुझे आप कोई चितावनी देना चाहेंगे नीम बहुत कड़वी होती है नहीं नहीं आप इसे बस गोली की तरह निगल जाएए वैसे भी वो नीम नहीं है वो हल्दी है मैं थोड़ा धीरे खा रही हूँ निगल जाओ पानी के बिना आप पानी के साथ निगल सकती है जैसे गोली खाते हैं अब नीम गाइस मैं इसे खाने जा रही हूँ ये कड़वी है सद्गुरू तो देखिए ये जीवन के लिए खुद को अभ्यस्त बनाने का तरीका है बुरी नहीं है एक बार आपने इतना कड़वा कुछ खा लिया तो पूरा दिन आपके साथ लोग कुछ भी करें आपको लगता है वो बहुत अच्छा है ये बढ़िया तरीका है और क्या है यहां मुझे कुछ राइफ रूट्स दिख रहे हैं ये है अंकुरित मेथी जो कि शरीर में कोश की इस तर पर सफाई के लिए बहुत महतुपून होती है आपको इसे अच्छे से चबाना चाहिए है क्योंकि इसको जैविक रूप से उगाया गया है देखे ये क्या कहते है उसे वो हाइब्रिड या संचोधित चीजों के इतने बड़े बड़े दाने होते है वो खाने वाली चीज़े नहीं होते ये असली हैं ये बिलकुल वैसे हैं और एक केले पर जीवित रहा हूँ पूरे दिन भर पूरे दिन इसमें वो सारा पोशन होता है जो आपको चाहिए और ये अफकोर्स बादाम है ये थोड़े से ये मेरी अंतराष्ट्री यात्रा के लिए है क्योंकि ये यहां आसपास नहीं उगते बादाम आसपास नहीं होते लोग उगा रहे हैं लेकिन ज़्यादा लोग प्रिया नहीं है और अब ये हैं आखरोट या वालनट्स नट्स के फायदे तो आप जानती हैं ये आपसे थोड़ा मिलता जुलता सा है ना ये मुझ से मिलता जुलता क्यों है क्यूंकि ये नट्स है ये हैं अंकुरित अंकुरित मूंग डाल जो की प्रोटीन से भरपूर है और इसका हरा हिस्सा बड़ा महतुपूर है और ये बहुत जरूरी है कि बादाम को भिगोया जाये और इसको छील लिया जाये क्योंकि इस तरह के मेवों में अपनी रक्षा करने का अपना खुद का एक तरीका होता है जैसे ही आप इसे पानी में भिगो देते हैं अब बीज को ऐसा लगता है उसे बोया जाएगा हम उसे निराश कर देंगे पर उसे ऐसा लगता है कि इसे बोया जाएगा वो अंकुरित होगा और एक बड़ा पेड़ बनेगा और उसके अपनी सपने होते हैं तो जब आप इन्हें भिगोते हैं तो वो क्या करता है कि इसके अंदर कुछ ऐसे कैंसर पैदा करने वाले रसायन होते हैं इसके अंदर ही वो सतय पर आ जाते हैं ये छिलके के ठीक नीचे होते हैं, ताकि कीडे उसे खाए नहीं, कीडे मकोडे उस पर उस समय हमला न कर दें, तो आप उसे भिगो देते हैं, उसे यह हैसास दिलाने के लिए कि वो उगने वाला है, और फिर उसे छील देते हैं, तब आप देखेंगे कि उस तरह के कैमेकल्स निकल गये हैं, नहीं, तो जब आप बादाम खाते हैं, तो आप अंजाने में ही सही कैंसर को पैदा करने वाले हिस्से को भी खा जाते हैं, ओ, ये बड़ी गहरी बात है, मुझे नहीं पता थी, और हाँ एक बात, मुझे अभी 10 मिल्ट रुखना पड़ेगा ना, इससे पह ये बढ़ी आसाफाई करती हैं, और ये कोशिकाओं की सूजन को भी मिटा देती है, ये बहुत ज़रूरी है, ऐसा कोई खाना है, जो हमें नहीं खाना चाहिए, अलो पराटा, चोला बत्तूरा, बट दाता, साबू दाना, बट चिक्किन, झाला है, ये बटे रहां है, ये जे साबूँ झाला है, कर दो चाहिए, करता है, सुछ लार चाहिए, ज्वाइन और हूब नहीं, झाला है, ओधर झाला है,